हिंदू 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 का भाई क्यों बाबसाब अगर तुम्हारे हिसाब तो कुछ भी ना है वो तुम्हारे जीजा भी लगे ना तिन ध्यान हो तो कुछ जै परशुराम भाईयों यार एक लड़का मैंने देखा भी उसकी वीडियो देखी सोनू गौतम दादरी वो अपनी एक ब्रहामर समाच की लड़की है उससे बहुत उल्टा सीधा बोल रहा था पहली बात तो ब्रहामर समाच की है और दूसरी बात तू क्या कह रहा था यह कर देखा सौरी बोल दे तू ऐसा करना नाम मेरा लिख ले और नाम आई रहा है सामने और यूपी से 25 हूं बरेली से तू मेरा बाल पाड़ ले और वो कुत्ता बनाऊगा ना तुझे साले औकाद में रहो तूम ना जो लड़कियों के बारे में बोल रहो तूम तू आ मेरे सा खिलाव या किसी भी धरम के खिलाव बोलेंगे तम भी एफ आयार करोगे और तम भी हमारे बारे में वीडियो बना के डालोगे जब तुम हमारे बावासाब के बारे में हमारे सविदान के बारे में उल्टा सीधा बोल रहे हो तो भाई नहीं एक वीडियो बना दी और वाक परिवारिक सोच है तुमारी सोच यह वरना आज के टैम में लोग कह रहे हैं कि भाई भाहिचारवड़ाओ भाहिचार बढ़ाओ और मैं तो भाहिए एक बात और कहा रहा हूं कि यह बहाईचारवाडे कहां गये आज जो यह भाईचारे बना रहे है, 36 ब्रादरी को भाईचारा भाई वो 36 में तो चलो एक समाज अलग निकड़ को जो पंडित है पंडित भी भाई हमारी गयल है क्योंकि पंडितन ने पतो है कि यह छोरी ने गलत करो है लेकिन तुम लोग वा भाई है सौनू भाई है धमकी दे रहे हो और भाई देख मैं धमकी ना दे रहा लेकिन फिर भी तो होते कह रहा हूँ अगर मेरी वीडियो तेर दोहर तक पहुंच जा मेरा नाम आकास गौतम है फिर्दबाद में में रहूँ मेरा नमबर नोट कर ले 9205-200-457 यू मेरा नमबर है और हमेशा ओन मिलेगो जब तु फौन करेगो और फिर्दबाद में भी आ सके तो आजी हो बढ़खल में मैं रहता हूँ बढ़खल विदान सवा पूरी मसूर है पूरे हर्याने के अंदर और दूसरी बात तुम वात तब निपटने तो पहले ना सौनू तो निपटने पहले तो मेर तो निपटने लियो और पूरा समाज आज एक गैल है तु का सोच रहो है जोक तु सौनू धमकी देगो तो तुम मतलब सबन दबा लेगो भाई सौनू कोई हलकी उलकी चीज ना है समाज वाके गैल है कदी कई वहम में होग है और भाई अंकुस पंडित तेड़ते एक बात और कह रहा हूँ तु या उलजन्व मत्फस है जो कानून कारवाई हो रही है चोरी खिलाब वाहोंड दे बिना फाल में तू अकेल हो पूरे समाज बदनाम कर रहा है और वहाई हमारी कई धरम ते कई जाति कोई हमारी बेर दुस्मनी ना है हमारा सिदे सीदे सरी कहना इस ही हो और हमारे समाज के खिलाफ देग बोलेगा और इतना ही बाबा साब है क्योंकि जो छोरी जो बोलगी ने इतनो कुछ भाईवाद छोरी यू भी ना पतो होईगी कि बाबा साब ने जो आग जो इतना बोलगी ना वो बाबा साब की देन है फोन जो वाके हाथ में आओ ना वो भी बाबा साब की देन है महिलाओं को तो इतनों सोच नुची है लेकिन का दिक्कत क्या बात है यार जैसे घरवाड़े शिक्सा देंगे वैसी तो मिलेगी शिक्सा घरवाड़े ने वक्त बताई ना होएगी भारत के सविधान के बारे में और वहाई यू भी ना पता दिका धाराई 104 से लगी पड़ी है घरवाड़े भी खिचे-खिचे डोलेंगे अगर गया लागे तो और भाई मैं सबीते एक बात कहा रहा हूं जो विवा छोरिक सपोर्ट में लग रहे हैं कि भाई कानून जो कारवाई कर रहा है जो समाज उसके खिलाफ कारवाई कर रहा है वह आराम तो होन तो तो बिना हिसाब से तो कुछ भी ना है वो तुमारrine जीजाभी लगे ना तो इन ध्यान हो तो कुछ है कि वावा साव ने पअ पनात्त की शोरी घो तो पंदत की o और जो उस्झोरी नू कह रही है ना या कि बावा साब ने करा था कोपी पेस्ट करा औरा जो सविधान में जू अच्छी बात है ना ज्ञा दूसरे देशन की वो बावा साब नहीं या सविधान में डाली ही भारत के मैं और जो महिलाओं को इतने अधिकार दिये ये तेरे जो महापुर्स बैठे न तुमारे अब मैं किसी के बारे में कुछ कह नहीं सकता कि वो उन्होंने भी देश के लिए कुछ ना कुछ अच्छे काम करें हैं तो इसलिए उनका सम्मान करना बनता है हमको भी